Welcome back. I hope all are doing well. So I am Neha Sethi. Welcome to share market with Neha Sethi. हम बात करेंगे आ, कल मार्केट कैसा परफॉर्म कर सकता है, कल nifty कैसा परफॉर्म कर सकता है, इसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड, जो मार्केट ग्लोबल मार्केट कैसा परफॉर्म कर रही है, सबसे पहले उसको डिस्कस करते हैं। उसी के बेसिस पे आप जान सकेंगे कि कल मार्केट कैसा परफॉर्म करेगा। तो फ्रेंड, सबसे पहले बात करते हैं यूएस मार्केट का। तो जो dowjones है वो है 9.88 पॉइंट्स ऊपर चल रहा है अभी, मतलब 0.03% का पॉजिटिव रिटर्न दे रहा है। S and P 500 0.73 points नीचे चल रहा है। नैस्डैक भी 20 पॉइंट्स अभी नीचे चल रहा है। तो फ्रेंड्स, यूएस मार्केट को आप ओवरऑल नीचे ही समझिए। सो, इससे जो हमें साइंस मिलते हैं कि हमारी कल की मार्केट भी थोड़ा सा फ्लैट ही परफॉर्म कर सकती है। अब बात करते हैं यूरोपियन मार्केट की। तो यूरोपियन मार्केट भी भी F T S C twelve points down है, सी ए सी भी सिक्स पॉइंट्स डाउन है एंड डैक्स भी इलेवन पॉइंट्स डाउन है। एंड अगर हम बात करें एशियन मार्केट की तो S G X sixty seven points ऊपर है बट निकी थर्टी टू पॉइंट्स नीचे है। सो फ्रेंड्स, ओवरऑल देखा जाए तो ग्लोबल मार्केट थोड़ा नेगेटिव है, वहाँ करेक्शन हो रहा है। इंडियन share market ने कल क्लोजिंग कैसे दी है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। nifty 50 में 226 पॉइंट्स का फॉल देखने को मिला, सेंसेक्स में 773 पॉइंट्स का फॉल देखने को मिला, banknifty में बहुत ज़्यादा फॉल देखने को मिला है 1085 पॉइंट्स का, जो बहुत ज़्यादा है। nifty IT में भी 273 पॉइंट्स का फॉल हमें देखने को मिला है। तो फ्रेंड्स, हमारी मार्केट में कल अच्छा परफॉर्म नहीं किया। इसका मैं आपको पहले ही बता चुकी थी कि कल मार्केट या तो फ्लैट परफॉर्म करेगी या नेगेटिव परफॉर्म करेगी। अब फ्रेंड्स, मैं आपको 25 january का डेटा भी बता देती हूँ कि एफ आई आईज ने कितनी सेलिंग की है। तो 2394 करोड़ की एफ आई आई ने सेलिंग की है, जो बहुत ज़्यादा है। बट उसके कंपैरिजन में 1378 करोड़ की डी आई आई ने बाइंग भी की है। बट एफ आई आईज ने अपनी सेलिंग को फिर से बढ़ा दिया। अभी पीछे थोड़ा सा ठीक हुआ था बट एफ आई आई ने अपनी सेलिंग प्रेशर को दोबारा से जनरेट कर दिया है। 24 january को डेटा था 760 करोड़ का बाइंग किया, 760 करोड़ का सेलिंग किया था एफ आई आई ने एंड उसके सामने 1144 करोड़ का बाइंग किया था डी आई आई ने। तो फिर डी आई आई तो मार्केट में बाइंग कर रहे हैं, उन्होंने तो बाइंग प्रेशर बहुत अच्छा बनाया हुआ है, बट एफ आई आई लगातार सेलिंग पे सेलिंग कर रहे हैं। थोड़ी सी मार्केट संभली थी बट फिर उन्होंने अपनी सेलिंग स्टार्ट कर दी है। फर्स्ट फरवरी को हमारा बजट आने वाला है, बजट बहुत अच्छा आएगा, मार्केट में रिकवरी जितना भी करेक्शन हो रहा है सब कुछ रिकवर हो जाएगा।
सो फ्रेंड्स, कल की मार्केट अभी ग्लोबल मार्केट के अकॉर्डिंग थोड़ा फ्लैट परफॉर्म करेगी, थोड़ा सा नेगेटिव परफॉर्म करेगी, ये आप अपना माइंडसेट लेके चलिए। सो I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो। niftyprediction की वीडियोस मैं लेके आती रहती हूँ डेली बेसिस पे, बिल्कुल भी मिस मत कीजिए, because सबसे ज़्यादा चांसेस होते हैं कि मार्केट उस अकॉर्डिंग परफॉर्म करती है, because हम ये कंपेयर करके तब आपको बताते हैं कि ग्लोबल मार्केट कैसा चल रहा है, कितना सेलिंग कितना बाइंग हुआ है F I I D I I के थ्रू, उसके बाद ही कुछ डिसाइड हो सकता है। So thank you so much.